तुम्हारे रिलेशन्सिप में और तुम्हारे प्यार में किसी और की कोई जगे नहीं है कीचड में चुप चाप फेक दें ये चीज प्यार के दिमाग से, जहन से, बुद्धी से पूरा खुरापात समाप्त हो जाएगा क्या होगा दिमाग में? सिर्फ और सिर्फ तुम लवे दिस्ट्रॉलजी नवश्कार, मैं हूँ आचारी सती सवस्ती आपका बहुत स्वागत करता हूँ लव बिद ऐस्ट्रॉलजी में लवे दिस्ट्रॉलजी में आपके अपने जीवन में प्यार भरा जाता है लबिदिस्टॉलजी में आपको आपसे मिलवाया जाता है लबिदिस्टॉलजी में आपको संपूरता से चिताया जाता है और आपको इस पश्टता से स्रेष्ट किया जाता है लबिदिस्टॉलजी में शादी के पहले, शादी के बाद हर समस्या का समाधान किया जाता है और जरध्यान से ब्रवित्मत हो जाना कदाचित हो सकता है हमारे थमनेल्स किसी से मैच करते हो मटेरियल मैच नहीं करता पैकजिंग पर विश्वास मत करना अंदर के मटेरियल पर विश्वास करना क्योंकि यहीं से पता चलता है कि कौन क्या है ग्यान तब पता चलता है जब कोई और कुवा आपस में बात करने लगे वन्ना तो दोनों ही काले दिखते हैं भ्रमित्पत हो जाना मैं हमेशा कहता हूं उन पंडित पुजारी पाधा महत्मा संत बने हुए लोग जो है यह या तांत्रिक मांत्रिक मुल्ला मौलवी यह लोगों से सावधान भ्रवित कर रहे हैं कि कुछ नहीं जानते प्यार में तो पावी नहीं पता निरक्षर भट्टा चार रहे हैं सावधान इदर दर भटक मत जाना वन्ना सब खराब कर बैठोगे आज मैं कह रहा हूं कि आपके जीवन को स्रेष्ट करने के लिए हमारे हां यहां 22 सालों में 25 लाख लोग लाभान वित हो चुगे यहां का सक्सेजरेट 96% प्लस है और यह सब निरन तर जारी है यहां चार हज्जार लोगों की बड़ी तीम है यहां रिसर्च हो रहा है कीता अबेद पुराण साथ तबस्या और अध्यात्म के ऊपर यहां आपको बलवान बनाया जाता है जीवनत किया जाता है जीने की नह बताई जाती है और आपको स्रिष्ट किया जाता है आज हम कह रहे हैं यह चीज किसी गंदी जगे में फेक करा जाना चप चाप तुमारा रिस्ता ततकाल ठीक हो जाएगा यह चीज किसी गंदी जगे में फेक देना दिमाग से खुरापात गंदगी निकल जाएगी उसकी उ खुदके दिमाग, इधर धर का planning सब समाबत होगा, दिमाग में होगे तो सर्फ और सर्फ तुम, जहन में चलेगा तो सर्फ और स्र्फ तुम्हारा विचार, उसके मनतब्ब में, उसकी चेतना में, उसके अंतरंग में, अगर कोई दूसरा होगा, तो वो होगे तुम उसके स्वयम के अलावा आब ततकाल प्रोहावसे इस बात को समझने की कोशिश करें ग्रेह नक्षत्र आहां हां हां जोतिश के आधार पर कुंडली, हस्त रेखा, मस्तक रेखा कहीं पर भी कुछ भी कड़ बड़ है, ततकाल तुम्हारे लाइफ में ठीक होने की कंडिशन बन जाएगी और यह उपाय क्या करता है? रुके हुए कामों को ठीक करता है इस उपाय को करने से रुके हुए काम ततकाल होने लग जाते है बुरे लोग आपका पीछा नहीं करते, परेशान नहीं करते आपके साथ साजा कर रहे हैं वाइस मेसेज प्लीज गुरुजी आपके चण्णों में खोटी-खोटी प्रणाम पहले में बहुत परिसान रहती थी मैंने आपको यूटूब पर देखा और आप पर विश्वास किया आपके द्वारा बताये गए गुरुजी मेरे जीवन में काफी सारे बदला veto आए और मेरे जीवन में इतनी सारी खोशिया लाने के लिए आपका धनिवाद गुरुजी थाउंच यू थाउंच यू खोब अच्छे से रहिए पर शहन wennya बहएतर रहने की कोशिक्ट कीजिए ल oynसкого तुम्हारी वज़े से हैं आज में कह रहा हूं कि यह चीज घंदी जगे में फेक देने मातर से तुम्हारा पती तुम्हारा परमेश्वर तुम्हारी पत्नी तुम्हारा लवर तुम्हारा प्रीनी तुम्हारी प्रेमिकार तुम्हारी चाहने वाले तुम्हारे अपने लोग और जिन्हें तुम सच में ठीक करना चाहते हैं, जो लोग मनोविकार की वज़े से भी दूर हो गए हैं, जो किसी भ्रम की वज़े से दूर हो गए हैं, किसी मिसकंसिप्संस की वज़े से, किसी किसी कम्मुनिकेशन, जो मिसक्मुनिकेशन हो जाते हैं, उसकी वज़े से अगर पार्टनर का नाम बोलकर फूप मारके लगाते जाईएगा और अपने उपर से तीन बार उतारिए और तल्वों पे तीन बार रगड़ करके इस्तरी कर रही है दुमाय तल्वा और पुरुश कर रहा है दाइना तल्वा रगड़ करके पैरके और कहीं गंदी जगे में फेक करा जाएए ये काम सिर्फ और सिर्फ रविवारों बदबार करना चाहिए अत्याधिक बेनी फित होगा और हाँ जिनकी कुंडली में राहू और ब्रहसपती एक साथ बिराजमान है बरे लोग ही मिलते हैं हमेसा हमें इसा धोखा देने वाले ख़राब दो मिलते हैं उनके लिए तो ये रामबान उशदी है पूरे मन्चे पूल शद्धा से पूरे विश्वास के साथ करना खुश रहो मुस्कुराओ सुंदर बनो हरादे गंडे में पढ़ाम करके पानी पीओ अपना बहुत ख्याल रखने की कोशिश करो मैं हूँ न तुम्हारे साथ तुम क्यों रोते हो क्यों परेशान हो क्यों दुखी हो क्यों अपने आपको डाउन कर रहे हो ठीक हो जाओ तुम ठीक रहोगे तभी सब ठीक होगा जिसे कुछ मिलना है वो बेतर होगा तभी कुछ अच्छा होगा तुम सिर्फ अपना ख्याल रखो मैं तुम्हारा तुम्हारे प्यार का तुम्हारे परिवार का तुम्हारे ब्यापार का तुम्हारे संसार का सब का ध्यान रखना ओम नमस्यवाय झाल में झाल झाल